हम बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, हम बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं कि हमारी लाइफ में वो पार्टनर आ जाए, वो लवर आ जाए, जिसके साथ हमारी शादी हो, जिसके साथ हम घर बसाएं। हम काफ़ी टाइम से कोशिश भी कर रहे हैं कि हमारी लाइफ में वो पार्टनर आए। किसी के साथ रिलेशनशिप बनता है और फिर बनते बनते टूट जाता है, कभी वो परमानेंसी नहीं आ पाती रिलेशनशिप में। तो आज हम इस चीज़ के बारे में बात करेंगे कैसे आप अपनी लाइफ में वो पर्सन को मैनिफेस्ट करेंगे, अपनी स्पेशल वन को कैसे मैनिफेस्ट करेंगे। Welcome friends, welcome to the vibrational channel. मेरा नाम जतिन है। लव की अगर हम बात करें तो लव एक ऐसा इमोशन है जिसके थ्रू ही सारे के सारे इमोशन बने हुए हैं। अगर आप बोलते हो कि इस दुनिया में सारे के सारे इमोशंस, जैसे फॉर एग्जाम्पल हेट, फियर, तो वो क्या है? वो सिर्फ और सिर्फ एब्सेंस ऑफ लव है। तो हम बोल सकते हैं कि सारी की सारी चीजें बनी हुई है लव से। अब ये जो लव है और जो हम लव करते हैं अपने लोग, अपने दोस्तों के साथ, अपने पेट के साथ, अपने पेरेंट्स के साथ, या हमारे पेरेंट्स जो हमको करते हैं, वो उस वाइब्रेशन से कहीं थोड़ा बहुत छोटा नीचे पड़ता है। जो लव यूनिवर्स आपसे करता है वही लव जो है आप यूनिवर्स से नहीं कर पाते, क्योंकि आपकी खुद की एक लिमिटेशंस है, हमारी खुद की एक लिमिटेशन है। तो उस लव को हम बोलते हैं अनकंडीशनल लव। अब ये जो अनकंडीशनल लव है, काफी सारे लोग बोलेंगे कि मैं अपने पार्टनर से अनकंडीशनल लव करता हूं, या मेरे लाइफ में वो पर्सन आया था और मैंने उसके साथ बिल्कुल प्यार से बात की थी और मैंने उनको, उसको अपना पूरा सब कुछ दिया, मैंने उसको पूरा अनकंडीशनल लव दिया, मैंने कोई कंडीशन नहीं रखी उस पर। तो अब ये बात आप बिल्कुल ध्यान से सुनिए। आप रहते हो एक वर्ल्ड में जिसको हम बोलते हैं थ्री डी, थ्री डायमेंशनल वर्ल्ड है ये। Past, present, future, Brahma, Vishnu, Mahesh, father, Holy Spirit and son, length, breadth, height, ऐसे करके ये तीन डिमेंशन से बनता है ये हमारी रियलिटी। तो अब ये थ्री डी में क्या हो रहा है यहां पर, पहले वो एक चीज थी, उसको हम बोलते हैं I am. अब ये I am जो है, मैं इसको ढंग से आने वाले वीडियोस में समझाऊंगा कि ये I am होता क्या है। बट इस I am को आप ये बोल सकते हो ये एक गॉड है या एक सोर्स पावर है। वो सोर्स पावर जानना चाहती थी कि वो क्या चीज है, तो उसने बोला कि क्यों ना मैं अपने आप को स्प्लिट कर देती हूं, स्प्लिट कर देती हूं दो चीजों में, पॉजिटिव नेगेटिव। अब वो पॉजिटिव नेगेटिव को आप पॉजिटिव नेगेटिव बोल लो, यिन एंड यांग बोल लो, शिव या शक्ति बोल लो, फीमेल या सॉरी मैस्कुलिन या फेमिनिन बोल लो, अलग अलग नेम्स हैं, बात एक ही है, पॉजिटिव और नेगेटिव। ये बात जाननी जरूरी है। जो नेगेटिव की मैं बात यहां पर कर रहा हूं वो नेगेटिव, खराब वाले नेगेटिव की बात नहीं कर रहा। नेगेटिव जरूरी है इस यूनिवर्स को फंक्शन करने के लिए। तो यहां पर था पहला स्टेज, ये था फर्स्ट डिमेंशन, इसके बाद था सेकंड डिमेंशन। अब ये दोनों चीजें आ तो गई थी, हम इन ये दो चीजें बन तो गई थी, एक पॉजिटिव बन गई थी, एक नेगेटिव बन गई थी। अब इसको एक्सपीरियंस करने के लिए एक तीसरी चीज पैदा हुई और वो तीसरी चीज है हम। वो तीसरी चीज है हम। अब वो चीज पैदा हुई है मोस्टली पॉजिटिव वाइब्रेशन के साथ। अब वो पॉजिटिव वाइब्रेशन के साथ पैदा होती है, पर वो अपने आप को इस चीज से अलग मानती है। इसका मतलब कि हम जब यहां पर आए थे, हम जानते थे कि ये सही है, ये गलत है। इनफैक्ट ऐसी कोई चीज होती नहीं है सही गलत, ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, और मैं सबसे अलग हूं। और वो सबसे अलग हूं वो आता है एक चीज से जिसको हम बोलते हैं ईगो। अब ये ईगो क्रिएट करता है सेपरेशन, ठीक है। अब यहां तक तो हम जान गए। अब ये जो चीज है सेकंड डिमेंशन में, ये था absolute truth, AT, absolute truth, ये है सत्य। जैसे जीसस क्राइस्ट बोलते हैं कि नो थाई सेल्फ, और sorry know the know the truth and the truth will set you free. तो वैसे ही ये है एब्सोल्यूट ट्रूथ कि आप उस सोर्स मटेरियल से आते हो, ये है सत्य। अब इसके बाद यहां पर क्रिएट होती है कंडीशन, एक यहां पर एक सिमुलेशन क्रिएट हो रही है। जैसे कई बार जो पायलट्स होते हैं वो आसमान में उड़ाने से पहले अंदर इंटरनल ट्रेनिंग करते हैं सिमुलेटर्स पे, तो वो सिमुलेटर क्रिएट किया है यहां पर, ये सेकेंडरी सिचुएशन क्रिएट हुई है यहां पर। एक्चुअल सच नहीं है ये, जो पॉजिटिव नेगेटिव या थर्ड डिमेंशन भी जो है ये एक्चुअल सच नहीं है। इसका मतलब है ये सब कुछ मोह माया है, ये सब कुछ फेक है। अब यहां पर आप एक चीज जानिए, जैसे ही मैंने बोला कि ये कंडीशन है, तो हम कहां किस चीज की बात कर रहे थे? हम बोल रहे थे कि अनकंडीशनल लव, अनकंडीशनल लव हम बोलते हैं हम लोगों को दे रहे हैं, बट वो अनकंडीशनल लव हो ही नहीं सकता क्योंकि हम एक सेपरेटेड वर्ल्ड में रह रहे हैं, हम थर्ड डिमेंशन में रह रहे हैं। अब वो थर्ड डिमेंशन में हम अनकंडीशनल लव दे ही नहीं सकते।
अब दे ही नहीं सकते अगर हम थर्ड डिमेंशन में रहे, बट अगर हम टैप इन की हमने एनर्जी फर्स्ट डिमेंशन में तो जरूर हम एक्सपीरियंस कर सकते हैं। काफी सारे एनलाइटेड मास्टर्स ने ये एक्सपीरियंस किया है अनकंडीशनल लव। बट जो हम प्यार देते हैं अपने सामने वाले को, वो अनकंडीशनल लव नहीं है, कंडीशन है। और वो कंडीशन क्या है कि ये सेपरेशन क्रिएट हो गया था। तो अगर यहां पर है सबसे बेसिक एलिमेंट, ये जो चाबी और ताला देख रहे हो, हाँ यहां पर बहुत ही खराब <laughs> ड्राइंग है मैं जानता हूं, बट ये चाबी और जो ताला देख रहे हो ये है ओरिजिनल की आपके रिलेशनशिप की। जो कंडीशन के साथ आप आए थे उसको आपको पूरा करना जरूरी है। इसका मतलब क्या है, जो कंडीशन के साथ आप यहां पर आए थे, क्या कंडीशन थी हमारी कि मैं अपने आप को जानना चाहता हूं। इस पर्सन ने क्या बोला था, इस गॉड ने क्या बोला था कि मैं अपने आप को एक्सपीरियंस करना चाहता हूं। अब हम अपने आप को एक्सपीरियंस तब ही कर पाएंगे जब हम अपने आप को फुल्ली एक्सेप्ट करते हैं, फुल्ली एक्सेप्ट करते हैं। यह है कंडीशन, फुल्ली एक्सेप्टेंस। इस फुल एक्सेप्टेंस को क्या बोलते हैं, काफी सारे यूट्यूबर्स बात करते हैं इसके बारे में, और उस फुल्ली एक्सेप्टेंस को हम बोलते हैं सेल्फ लव। तो भैया ये है कहानी पूरी सेल्फ लव की। हर कोई बोलता है कि मैं ग्रेटिट्यूड वॉक के लिए जा रहा हूं, मैं अपने आप को सेल्फ लव दिखा रहा हूं, बट सेल्फ लव वो ठीक है, चलो अच्छी बात है, बट क्या आप अपने आप को पूरी तरह से प्यार करने की जरूरत नहीं है, क्या आप पूरी तरह से अपने आप को एक्सेप्ट करते हो, जैसे हो आप वैसे ठीक हो? इसका मतलब ये कि अगर आपकी लाइफ में वो पार्टनर नहीं है तो क्या आप अपने ऊपर ही खुश हो जैसे आप हो? ये चीज आप किसी भी चीज पे अप्लाई कर सकते हो। क्या आपकी लाइफ में वो पैसा नहीं है? क्या आपकी लाइफ में वो घर नहीं है? वो पार्टनर नहीं है? तो आपको ये चीज एक्सेप्ट करनी है कि आप जहां पर हो उसमें क्या आप अपने आप को ढंग से एक्सप्रेस कर पा रहे हो? क्या आप अपनी फीलिंग्स को अपने हार्ट सेंटर से अपने आप को वो लव एक्सप्रेस कर पा रहे हो, वो सेल्फ लव दे पा रहे हो? यही कंडीशन पूरी करने के लिए ये गॉड ने यहां पर अपने आप को डुअलिटी में क्रिएट किया था, पॉजिटिव और नेगेटिव। फिर उसके बाद एक एक्सपीरियंसर बनाया था, एक ऑब्जर्वर बनाया था, वो ऑब्जर्व करने के लिए, वो एक्सपीरियंस करने के लिए हम यहां पर इस थर्ड डिमेंशन रियलिटी में रह रहे हैं। अब वो थर्ड डिमेंशन की रियलिटी का कंडीशन ये है कि क्या आप अपने आप को सेल्फ लव दे रहे हो।
अब सेल्फ लव मैंने जैसे बताया, ये नहीं है कि मैं अपने आप को आज मैं अपने आप को गिफ्ट्स खरीद के दे रहा हूं या मैं अपने आप को आज अपने ऊपर आलीशान पैसे खर्च कर रहा हूं। कई बार अपने ऊपर वो आलीशान पैसे खर्च करना या कई बार वो अपने लिए नई गाड़ी खरीदना वो हमारे लिए खराब है। अब वो खराब कैसे है? क्योंकि जैसे ही हम अपने ऊपर वो पैसे खर्च कर रहे हैं, हम क्या बोल रहे हैं कि मैं अपनी फीलिंग्स को डिसोबे कर रहा हूं, मेरे अंदर जो फीलिंग्स चल रही हैं उनको मैं इग्नोर कर रहा हूं, और उस जो इनर चाइल्ड को चाइल्ड को जो है मैं उसको गिफ्ट्स खरीद के दे रहा हूं ताकि वो जो दर्द है वो पार्टनर ना होने का, वो पैसे ना होने का, वो सप्रेस हो पाए। तो कई बार हम सेल्फ लव जो होता है गलत तरीके से एक्सप्रेस करते हैं। सेल्फ लव हमको करना चाहिए अपनी ऊपर काम करके, अपने ऊपर एक्सेप्ट करके कि हाँ मैं जानता हूं कि मेरी लाइफ में ये नहीं है, मुझे बहुत ज़्यादा दुख है इस चीज़ का, मैं उस दुख को भी एक्नॉलेज कर रहा हूं, मैं उस पेन को भी एक्सेप्ट कर रहा हूं और उसको मैं अलाउ कर रहा हूं। रैम पे भी पूछ सकते हैं। और अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन सही लगती है, आप रेजोनेट कर पाते हो, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, अपनी फैमिली के साथ शेयर कीजिए। जितना आप शेयर करोगे लोगों के साथ उतना आपका तो फायदा होगा ही, ऑफकोर्स मेरा भी फायदा होगा, ताकि मैं ये मैसेज दूसरे लोगों तक पहुंचा पाऊं। Thank you very much.